अब गुड्र मॉर्णिंग फ्रेंड इंडियान श्राला में आपका स्वागत है इंडियान जिग्रोफी की सीरीज में यह पार्ट शिक्स हैं चली स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक है भारत में परिभान तो सलक परिभान की बात करेंगे परिभान कई प्रकार के होते हैं सलक परिभान जेल परिभान वाई परिभान तो सबसे पहले हम देखेंगे सलक परिभान के बारे में सबसे इंपोर्टेंट चीज यह है यह बिश्टु का दूर्सा सबसे बड़ा सलक नेटवर्क है भारत और ये भारत का लगभग 58.98 लाख किलोमेटर सलक नेटवर्क से जुड़ा हुआ है जिसे राश्टी राजमार्क और अनसलकों में सामिल किया जाता है अब देखते हैं राश्टी राजमार के बारे में इसके निर्मार और प्रवंधन तथा रखरकाओं के जिम्यदारी भारे सरक द्वरा किया जाता है यह संपूर्ण देश के सलकों के कुल लंबाई का 1.9 प्रत्सत है तो ध्यान रखेगा एक्जाम में पूछेगा कि राश्टी राजमार और अन्य सलकों में सर्वादिक सघंता किसकी है तो आपको यह नहीं बताना है कि राश्टी राजमार की है ठीक ह आगे देखते हैं वर्तमान में वर्तमान समय में भारत का सबसे लंबा राश्टी राजमार और एक सेकेंड इस हाइवे का पुराना नाम एक सेवन था यह राजमार भारत के उत्तर स्रीनगर जब्यकसमेड से भारत के दक्षमी चोड कन्या कुमारी तमिलाड पर जाता है यह राश्टीराजमार की लंबाई तोटल कितनी है 345 कुलोमेटर है यह राश्टीराजमार जम्मो कस्मी से शुरू होके पंजाब, हरियाना, दिल्ली, उत्तर प्रुदेश, मद्य प्रुदेश, महराष्टरा, तेलंगाना, आंधर प्रुदेश करनाटका से गुजरते वित г में लट तक पहुछ जाता है यह सभी राज मार्ग कर देया हुए है ध्यान रखेगा कि स राश्टि- मार्ग फिट् में निमनल खित राष्टि- राजमार24 में निमन पूराने राश्टि- को सामिल किया है कौन कौन से एनच वने यह स्री नगर से पंजाब को जोड़ता है एनच वन यह पंजाब को हर्यानस और दिल्ली से जोड़ता है एनच टू दिल्ली से आगरा तक जाता है एनच त्री यह आगरा से ग्वालियर तक जाता है कमेंट करके बताइए कि ग्वालियर कहा है, NH 75, NH 26, ये ग्वालियर से जहासी जाता है, NH 7, ये जहासी, सिनागपुर, निजामाबाद, हैदराबाद, बंगलूरू, मदुरे, जैसे सहरों से कन्यकुमारी तक जाता है, पुराना राष्टी राजवार शंख्या 1 और 2 गो समलित रूप से ग्रावन टंक रूड या जीटी रूड कहते हैं, अब कुछ नोटिस है, देख लेते हैं, क्या है, जीरो माइल स्टोन, ब्रिटिस द्वारा नागपुर में इस्थाफित किया गया है, किस ने इस्थाफित क इसका प्रयोग सभी दूरियों को नापने के लिए करते हैं, आगे देखते हैं, यहां भारत के 10 सरवादिक लंबे राष्टी राजमारगों की सूची दिवी है, चलिए उसको देख लेते हैं, सबसे पहले NH44, अच्छा यहां देखें, इसकी लंबाई आपको याद करने की जरूत नहीं है, यह आप सारी राष्टी राजमारगों की लंबाई याद करें, आप सबसे छोटा जो है, उसका याद करिएगा, और जो सबसे बड़ा है, सबसे बड़े में दो, पहले वो दूसरी कम का याद रखेंगा, बाकी जो सबसे कम है, उसका याद रखेंगा, NH44, तो NH44 की लंबाई कितनी है, 3745, या फिर इसको 3745 करके याद कर लेज़े, स्री या स्री नगर से कन्या गुमारी तक जाता है, डूसरा है, NH27, इसकी भी लंबाई देख लेते हैं, यह 3507, यह कहा जाता है, यह पोरबंदर से सिल्चर तक जाता है, अब आगी की जितने भी राष्टी राजमार्थ हैं, तो आपको यह जानना जरूरी, किलोमेटर मत याद रखेंगे, लेकिन यह जरूरी है जानना कि कहां से कहां तक है, तो NH48, NH48 दिली से चन्नाई तक, NH4, शरी, NH52, यह सिंगरूर से अंकोला तक, NH5, NH30, यह सितार गंज से अब्राहिम पट्टनम तक, NH6, यह जीरो वाट से से शेलिंग तक, NH53, यह हजीरा से पारादीप तक, NH16, यह पूर्वी टिट पस्ष्री मंगाल से चन्नाई तक, NH66, यह पन्वेल से कन्या कुमारी तक, NH19, यह दिली से कुल्गत्ना तक, NH44, जिसका पुरान नम, NH1A था, में जवाहर सुरंग इस्तित है, ध्यानर के कई बार कुछता है, जवाहर सुरंग कहां इस्तित है, यह ध्यानर के NH1A, या फिर NH44, दो में से कोई आपनो, यह राजमार, जालंदर से, जम्मु वस्री नगर होते हुए, उरी तक जाता है, कहां तक, उरी तक, जम्मु वस्री नगर को जोडने वाले बनिहाल दर्रा को जवाहर सुरंग में इस्तित है, जम्मु वस्री नगर, राष्टी राजमार, NH44 में 9.2 किलोमेटर लंबी, चनानी नासरी सुरंग जो की देश की सबसे लंबी सलक सुरंग है कौन सी है फिर से सुन लीजे चनानी नासरी सुरंग यह देश की सबसे लंबी सलक सुरंग है यह जम्मु कस्री नगर राश्टी राजमार नह 44 में इस्तित है इसकी लंबाई कितनी है तो इसकी लंबाई 9.2 क यह एसिया की सबसे लंबी द्वी दिसात्मक राजमार सुरंग है यह सुरंग जम्मू वककस्मीर की उधंपुर जिले में स्थित चनानी को रामबन जिले में स्थित नासरी से जोती है इस सुरंग के बन जाने से जम्मू वकस्री नगर के बिच यात्रा में लगने वाले समय में कितने स्विंटे की कमी आई तो दो घंटे की कमी आई चीक है आगे देखते हैं भारत का सबसे लंबा केबल तेपुर गुजरात राज के भरूच जिले में स्थित हैं किस नदी पे नर्मदा दीपे है इसका निर्मार राष्टी राजमार 8 के अहमदाबाद मुबाई खंड पर याता यात को सुगम बनाने के लिए किया लिया है भारत का सबसे छोटा एनच 118 मतलब एनच का मतलब निसनल हाइवे होता है ठीक है तो एनच 118 एनच 548 जिसकी लंबाई 5 किलो आपको बताना है राष्टी राजमार चंक्या 118 या राष्टी राजमार चंक्या 548 और इसकी तोटल लंबाई 5 किलो मिटर है और यह जारिखंड और महराश्डा को जोट कि चलिए फिर आगे बढ़ते हैं देखते हैं पुराना राश्टी राजमार पंद्रा राजस्थान के मरुस्तत से होकर गुजरता है तो यहां आपसे कोशन व accents कूशेगा कि कौंसा राज्टर राज्मार मरुच्छर से होकर गुजरता है यहां राजस्तान के मरुस्त्र मेरibenben गुजरता है तो यहां बिल्कुल उसको देख लेते हैं भारत स्वाणिम चतुरुफुज योजना के अंतरगत पांच जार आट सो चालेस किलोमेटर लंबे राश्टी राजमार द्वारा चार माहनगरों दिल्ली मुंबाई चन्नाई और कुलकत्ता को जोड़ा गया तो सबसे पहले ही पुछेगा स्वाणिम चतुरुफुज योजना का संब्ध किस से हैं तो ध्यान दिखेगा है सलक जोड़ो योजना से और इसकी टोटल लंबाई कितनी है तो इसकी कुल लंबाई पांच जार आट सो चालेस किलोमेटर है और यह चार माहनगरों को जोड़त स्री नगर को कन्या कुमारी से तथा पूरवी पस्षिम गलियारा से सिल्चर से पूरबंदर को जोड़ा गया है इसकी कुल लंबाई साथ जार पांच सो बाईस है ठीक जार रखेगा उत्तर दक्षिन गलियाला और पूरव पस्षिम गलियारा वैसे भी याल करना आसान है उत्तर दक्षिन सबसे उत्तर में स्री नगर नदब जमू कश्मिर और सबसे दक्षिन में तमिलाट कन्या कुनारी तो उत्तर दक्षिन गलियारा स्री नगर और कन्या कुमारी को अब पूरव पस्षिम हो तो सबसे पूरव में सिल्चर और सबसे पस्षिम में पूरवंदर ठीक कुल लंबाई भिया दके 7529 भारत माला परियोजना इस परियोजना का उटगाटन इस परियोजना की खोष्रां के अंदरी स्टरक राजवार मंतरी नित्मिगलगरी ने 2017 में किये इस परियोजना के तहत लगभग 26-24 किलोमेटर लंबे आर्थिक गलियारे का विकास किया जाना है इस योजना की मुख प्रात्मिक्ता राश्टी गलियारे की दक्षता में सुधार एम नए आर्थिक गलियारों का विकास करना है अंतर गलियारा एम फीडर मार्गों का विकास करना है और क्या और टटीव व्यंवंबंदरगास संपर्क सलकों का विकास करना है तता नए एक्सरिस्टिवए ओंगा मिर्मान करता है अभी आपने लेटरश गौमती एक्सरिस्टिवए का नाम सुना होगा सेतु समद्रम तो सुना होगा अब यहां पर सेतु भारतम समद्रम कमेंट करके बताईए किस पर योजना से सम्बंदीत है इस योजना के तहट राश्टी राजमार्गों पर लेवल क्रोसिंग के अस्थान पर आर ओबी आर यूबी बनाने की योजना है अब अगला देखते हैं चार धाम महामार के विकास योजना इस योजना यह योजना उत्तराखंड में इसे चार प्रसिप्ध धामों गंगोत्र यमनोत्री, किदारनाथ, बद्रिनाथ की यात्रा को सुगम बनाने के लिए किया गया है साथ ही इसके संपर्क मार के विकास के बारे में है इसके तहट दो लेन वाली 889 किलोमेटर लंबी सड़का निर्मार्ग किया जाना है तीसरा अगला देखते हैं तो हम लोग ने एनच मतब नेशनल हाइवे कोड का डिसकेशन कर लिया अब देखते हैं राजमार्ग तो राज राज राजमार क्या है यह वैसे मार्ग हैं जिनके निर्मान रख रखाव की जमेदारी राज सरकार के इंतर गत होती है साथ ही इन पे जितने भी मरमत में खर्च होंगे या जो भी चीज़ें होंगे वह राजमारग की नदी से खर्च होगा राज की नदी से खर्च होगा हो साथ ही हम देखते हैं कि लंबाई कितनी है वड़तमान में इसकी लंबाई है एक लाग छपनईज़ॉसरानब एक लामांचा ठिक řिक समालग देख सकते हैं कि सबसे ज़्याद सगंता राजय मार्गों में किसकी है तो ध्यान रखिए प्रत्वमस्थान पर महराष्टा है राजयों में सबसे ज़्याद किसकी है तो प्रत्वमस्थान पर महराष्टा है सबसे ज़्याद किसकी है तो प्रत्वमस्थान पर महराष्टा है जे ging der माल परिभन का लगभग पेसर परशव को ही होता है तो जितने भी ठांस्पोटेशन है माल के उन्में अ अगर हंड़िड परसेंट हो रहे हैं उन इस 55 पर सांस्पोटेशन माल का वस्तौों का अभीभी सडकों से ही होता है इसलिए ये भी एक कारण है जिसकी वज़से हमारी cost price बढ़ जाती है और यात्रा परिभन का यात्रा पहर विर्यान का तो फिर 80% है उसका तो कोई और बिकलप है ही नहीं 80% सड़क से ही होता है बड़ी चिंतनी है इस्थिती है देख लेजिए प्रधार्मनति ग्राम सड़क योजना के अंतर ने 500 की आबादी वाले सभी ग्रामों को 12-80 सड़कों से जोड़ना ये लक्ष है भारत का सबसे उंचा सड़क मार्ग ये बहुत इंपोर्टन ध्यान रखिएगा भारत का सबसे उंचा सड़क मार्ग लेह स्रीनगर मार्ग है जो कारा कोरम दर्रों को पार क सबसे उंचा सबसे उंचा सड़क मार्ग लेह स्रीनगर मार्ग है जो की कारा कुरम दर्रों को पार करता है अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके दिसक्स कर सकते हैं भारत का सड़क जाल ये 2020 के अंसार देख लाते हैं राज्टी राजमार्ग एक लाग 32,500 क्लमेटर है ठीक है और कुल इससलक का दो प्रॉब्लम है और राज राजमार्ग देखते हैं तो राज्यों के राजमार्ग में एक लाग 56,694 क्लमेटर है और ये तीन प्रॉब्लम है अन्य सड़के तो च्छपण लाग 8,477 क्लमेटर है और ये पंचानवे प्रसत हैं हमने आपको भी पहले ही बताया था कि अगर पूछता है शगन्ता के बारे में और उप्रॉब्लम है तो आप यहीं समझें चलिए राज्टी राजमार्ग मतलब लोड नैशनल हाईवें सबसी कम है उसके अनने सलके या चोटी सलको का अस्थान आएगा तो सबसे पहले सबसे जारा सगनता किसकी होगी चोटी सलको की चीख है न ध्यान रखेगा इससा पॉइंट वा करने वाली बाते हैं भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सलक नेटवर्क वाला देश है ध्यान रखेगा जीमा सलक संगटन की स्थापना 1960 में हुई थी अपने गठन के समय से ही सोड़ी अपने गठन के समय से लेकर मार्च 2001 तक इसने 29,149 कलोमेटर लंबी शलकों का निमान कर दिया वह 34,306 कलोमेटर पकी सलकों को लंबी सलकों को पक्का करने का कारें पूरा किया गया है यह संगट में कुल मिलाकर 17,435 किलोमेटर लंबी सलकों का रख रखाओ करता है यह आपको याद करने की जरूरत नहीं है एसिया का सबसे बड़ा रोपवे इसको जरूर याद करेगा एसिया का सबसे बड़ा रोपवे रज्जुमार्ग अब हम देख लेते हैं रेल परिवहन की बात हो और रेल परिवहन की बात नहीं हो तो कुछ अधूरा सा लगता है चलिए भारती रेल एसिया की दूसरी सबसे बड़ी नेटवर्ग है तथा एकल सरकारी सौमित वाली विस्तु की चोथी सबसे बड़ी नेटवर्ग है पहले तीन स्थान पर कांशा छा शुका सबसे बड़ा नियोगता है भारती रेल वि का सबसे बड़ा नियोकता है ब्रथम रेल में मुंबाई से थाना के बीच में 34 किलोएर की लिए हुई थी, तो कहां से मुंबई से ठाड़ा के लिए थी, अब एक प्रश्न ये उटता है कि 1800 तिरुपन में होई थी, तो 1800 तिरुपन ने गौवर्नर जलनल कौन था? एक कमेंट करके बताए 200 की सबसे पहली रेलगाली 1825 में इसकोर्टन और डॉरलिंगरटन के भी चली थी इसके बाग 1830 में लिबरपूर और मैंचेस्टर को आपस में रेलमार्क से जोड़ा गया है भारती रेलवेःड की स्थापना 1905 में की गए थी पास में क्यों था जान रखेगा था मैं इसलब बोल लुप कि अब मोदी गौंने ने फिर से इसको मतलब हमारे लिए रेल बजटे अलग से पास नहीं होता है भारती रेल का राज्टी करन 1950 में हुआ 1917 में रेल बजट को केंद्री बजट में मिला दिया मतलब अब इसको अलग से नहीं बाद किया जबता है भारती रेल प्रशाशन और प्रबंदन की जम्यदारी रेलवे बोड पर है रेलवे बोड को 18 मंडलों में बाटा गया है जो कि पहले 9 मंडलों में था अब यह 18 मंडलों में और 73 डिवीजिनों में बटा हुआ है प्रतेक मंडल का प्रधान महा प्रबंदक होता है ठीक है आगे देखते हैं को जोन दिये हुए है रेलवे के उन जोन को याद करने की ज़रुवत नहीं है आपको बसके बद सुन लीजे उत्तर रेलवे नई दिल्ली दख़णी रेलवे चन्नाई मध्ध रेलवे मुंबाई दख्षिन पूर्भी रेलवे है यह जो मैं बात में बूल गाऊं। दक्षिन पूर्वी रेलवे, कोलकाता, उत्तर पूर्वी, सेंटर रेलवे, माले गाउं, उत्तर मध्य रेलवे, इलहावाद, मतला प्रयाग राज, दक्षिन पस्मी रेलवे, हुबली, पूर्वी टेट, रेलवे, बोनेश्वर्श, पस्मी रेलवे, चर्च गेठ, मुंबा दसवा पूर्वी रेलवे कोलकाता दक्षिन मध्य रेलवे सिकंद्रावाद पुर्वत्तर रेलवे गुरकपूर पूर्व मध्य रेलवे हजेपूर पस्षिमी मध्य रेलवे जवलपूर उत्तर पस्षिमी रेलवे जैपूर दक्षिन पूर्वी मध्य रेलवे बिलासपूर कौकता में और दक्षनी ट्रेट्र रेलवे विसाखा पतनम चलिए आगे देखते हैं रेल मंत्र प्यूस गोयलतरा 27 फरी 2019 को भारती रेल के 18 मंदल के रूप में दक्षन रेलवे ट्रेट्र को के स्रिजन की घोश्रा की है और दक्षन ट्रेटी रेलवे देख लिए विसाखा पतनम इस मंदल में दक्षनी मधर रेलवे की तेन डिवीजन गुंटुकल गुंटूर यवम विजेब्याड़ा सामिल के आ खया फालसरूफ सिकंद्रावाद इस्ति दक्षिन मद्र रेलवे अब केवस सिकंद्रावाद हैदरावाद नादेर डिवीजन ही बचा है यह आपको याद करने के जरुवर नहीं है देश में सबसे लंबी दूरी तैंकरने वाली रेलमार विवेक एक्स्प्रेस है जो डिब्रूगर असमसिक कन्या कुमारी तमिलाड की व्यादे चलती है इस दोरान यह 4,286 किलोमेटर दूरी तैंकरती है इससे पूर्व हिमसागर एक्स्प्रेस जो की चम्मुतवी से कन्या क कुमारी के लिए चलती थी वो सबसे लंबी थी जब थी तो इसका लंबा याद करनी जवर्त नहीं है अभी वाले का याद रखिये 4,286 कौन सी है विवेक एक्स्प्रेस वैसे भी देखिये जो विवेक होता है मतलब हमारा मस्तिक्स का विवेक है वो सबसे लंबा है सबसे बड़ा है उससे बड़ा कुछ भी नहीं है तो सबसे बड़ी रेल वेक एक्सप्रेस नई दिल्ली के हजरत निजामुद्दीन वा आगरा क्यांट इस सेशन के विच पाच अप्रेल 2016 में चलाई गई गई गतिमान एक्सप्रेस देश में सरवाधिक गति से चलने वाली रेल एक्सप्रेस है और यह रेल गाड़ी एयर होस्टेस की तरज़ पर रेल याजकाओं मतब ट्रेन होस्टेस की तैनाती सभी कोचों में की गई है इससे पहली सबसे तेज रपतार वाली ट्रेंड दिल्ली भुपास अताब्दी एक्सप्रेस थी विच्व का सबसे लंबार रे कि भारत 2020 के अनुसार भारती रेलवे की कुल लंबाई 67,368 किलोमेटर है मार्च 2019 के अन्द तक भारत के कुल रेल मार्ग में लगबग 50.9 प्रत्सत भाग का बिद्दूती करन किया जा चुका है कितने प्रत्सत तो भारत की जितने कुल रेल मार्ग की लंबाई है ना उसका 50.9 प्रत्सत बिद्दूती करेत है बाकी आज भी डिजल और खोले से ही चलता है भारत में पहली बिद्दूत ट्रेन बामबे वीति कुरला हाइवे के बीच 3 फरवरी 1925 को चली थी है ह sellin भीजली से चलने वाली प्रतम सवारी घंक थी जो बंबै चली हैंने जान लीज़ ने इश माते तहीं कारेरत विश्टु का सबसे पुराना भाप इंजन फेरी क्रीइण Governor कारे रथ हैं विस्तु का सबसे पुराना भाप इंजन है और इसका नाम है फेरी क्वीन एक मार्च 1979 को पहली राजधानी एक्सप्रेस रेलगाडी नई दिल्ली और हावडा के भी चली थे भारत और पाकिस्तान के भी चलने वाली समझा होता एक्सप्रेस लहोर अटारी के मद थार एक्सप्रेस मुनाबाओ खोखरा पार के मद चलती है 14 अप्रेल 2008 को मैट्टर एक्सप्रेस चितरपूर धाका के भी चलाए गई एक अगस्त 1994 को रेल गाडी वीमा योजना लागू के गई कॉंकल रेलवे महाराष्ट के रोहा से प्रारंब होकर गोवा के मढगाओं तक जाती है कॉंकल रेलवे कहा तक जाती है तो कॉंकल रेलवे महाराष्ट के रोहा से प्रारंब होकर गोवा के मढगाओं तक इसकी ट्रैक की लंबाही 7,741 क्लमेटर यह सब याद करने की जरू यह जरूर याद रखेगा इन पूरे लाइन में यही एक फैक्ट इंपॉर्टेंट है कि कॉंकर्ड रेल्वे के से कौनकों से जुड़े हुए हैं तो यह महारास्ट गोवा करनाटका और केरल एक कुई सीध में जुड़े हुए हैं NCRT 2012 भारत लोग और 28 पेज नंबर 119 किंसार कॉंकर्ड रेल्वे के लंबाई 760 किलोमेटर है जो कि कोई यूश्फुल नहीं है यह रेल मार्ग 146 नदियों धाराओं और 2000 पूलों 91 सुरंगों को पार करता है इस मार्ग पर सबसे लंबी सुरंग के लंबाई 605 किलोमेटर इस की सुरात उने 17 में हुई और इसकी योजना प्रयोजना चालू 75 में हुई और दमदम से पहली कहां से चली दमदम से टॉलिगंस तक इस भूमगेत रेल्वे की कुलनमभाई 1645 किलोमेटर है कुलकत्ता मेट्रो रेल की सुरुबात 24 अक्टूबर 1984 को ही चीक है दिल्ली मेट्रो रेल इस यह परियोजना जापान और कोरिया कंपणियों के सहयोग से बनाई गई इसके अंतरगत सबसे पहली रेल सेवा 25 दिसमर 2002 को 30 हजारी से सहाधरा तक यह भी चलाई गई बंगलूरू मेट्रो रेल देखते हैं इसकी सुर मॉंबई मेट्रो रेल 8 जून 2014 मॉंबई में मोनो रेल सुतंत भारत में यह मेमो होता हैं सुतंत भारत में मोनो रेल सरव प्रतम मॉंबई में संचालित की गई जहां इसका सुबारम महराज के मुख्यमंतरी रित्वीराज चौहान ने एक फरवी 2014 को किया संपूर परियोज मॉंबई मोनो रेल हो जाएगी इस संबंध में जापान का पहला जापान का तैसे आट किलमेटर लंबा ओसाका मोनो रेल कोरिडोर सबसे लंबा है 16.9 किलमेटर लंबे टोकियो कोरिडोर का वर्तमान में दूसरा स्थार है और जब 19 हो जाएगा तो यह दूसरा साथ प्याजाएगा मॉंबई मोनो रेल अब देखते हैं नोट में अमेरिका चीन जापान जर्मनी मलेसिया अस्ट्रेलिया के पश्चात भारत बिस्तों में सा सारज्वनिक परिवहन के साधन के रूप में मोनो रेल की सुबदा उपलग तो भारत बिस्तों का सात्वा ऐसा देश है जहां पे मोनो रेल सुबदा उपलग है जैपूर चन्नाई लखनओ में भी मैटोरेल सिवा सुरू हो गए चंडीगड वो पाल गौहाटी पूरे आज मैटोरेल सिवाने कारे करना सुरू कर दिया है बिस्तों की पहली मैटोरेल लंदन में चली इसकी सुरूआ 1963 में हुई थी यह बिस्तों की दूसरी सबसे लंबी मैटो ट्रेन है इसकी लंबाई 402 किलो मेटर है चीन की संगाई मैटो बिस्तों की सबसे लंबी मैटो ट्रेन है इसके कुल लंबाई 434 किलो मिटा है अंग कि र McG को चितरळ रिंजन और 5000 राउंग लेखा पृत क्षा में पड़ाैए रेल्वे इंजन बनाने का नया कारखाना मदेपुरा ये फुछा हुआ कोश्चन है बिहार पीजस में रेल्वे इंजन बनाने का नया कारखाना मदेपुरा एलेक्ट्रिक इंजन बढ़वरा डीजल इंजन बिहार में स्थापित किया गया है पहया बनाने का गाराखाना च्छपरा बिहार में इस्थापित किया गया है चपर खुलुकर का पहली रेल गारी है इसका उठगाटन रेल मंत्री सुरेश प्रभू ने आठ अपरेल दोजार सोला को नई दिल्ली में वीडियो कॉंफरेंस के देरिये किया था और आगे देखते हैं नई दिल्ली हावला राज़ानी एक्स्प्रेस वाइफाई सुब्दा वाली भारत की पहली रेल गारी है यह सब इंपोर्टेंट है तो वाइफाई सुब्दा वाली पहली रेल गारी कोंसी है नई दिल्ली हावला एक्सप्रेस राज़ानी एक्सप्रेस गरीबों की लंबी द खौरा राजमर्ग पूरा हो जाने से कलकत्ता से अगरतला के बीच की लंबाई की रेलमार की दूरी 1650 किलो मेटर से घटके 560 किलो मेटर रह गई इस अंतराश्ची रेलमार का अधिकांस भाग बांगलादेश में है युनेस्कोदारा भारत की चार भारती रेलमार्गों को विस्व विरासा सूची में सामिल किया गया है कौन कौन सी यह इंपोर्टेंट है देख लेजिए दारजलिंग हिमालेयन रेलवे जिसका उप नाम राय ट्रेन है दूसरा छत्रपति सिवाजे टर्मिनल तीसरा निलगरी माउंटेन रेलवे जिसका उप नाम ब्लू माउंटेन ट्रेन है चौथा कालका सेमला रेलवे जिसका उप नाम ट्राय ट्रेन है इन चारों को विस्व विरासत की सूची में सामिल किया गया है इन यु हमें प्यार है भारती रेलवे से अपनाया गया तीन मिनट के इस गीत को सत्य प्रकास ने लेखा है स्रवन के संगीत स्रवन के संगीत निर्देशन ने उधित नरायन और कविता कृष्ण मुर्ती ने गाया है महात्मा गाधी ने कहा था भारती रेलवे ने विविज संस्कृतितों के लोगों को एक साथ लाकर भारती सुन्ता में सहयोग प्रान किया है कभी इतिहास पढ़ाएंगे तो डिटेल में आपको बताएंगे कैसे अब देखे वाई गयान वाई परिवहन के बारे में हम देखते हैं इसके सुरुवात 2011 में हुई थी जब इलहाबाद से नैनी के बीच विश्ट्व की प्रथम विमान डाक सेवा परिवहन किया गया था तब किया गया था 1911 में 1933 में इंडियान नेशनल एरवेज कंपणी की स्थापना हुई उनेशो त्यरपन में सभी विमान कंपणियों का राश्टी करण करके उन्हें दो नवी नव निर्मित विवानों में क्यधिन रखा गया है कौन-कौन से एक का नाम है भारती विमान न देश के कि आंत्रिक भागों के आंत्रिक सिमा और्ती देश नेपाल पाकिस्तान सेलंकावां कामालदेश मालदीव मैंनमार अफगानिस्तान सिवाई उपलब्द कराया मतलब भारती विमान नीगम जो है वह अपने देश के आंत्रिक भागों में साथ TWE के पड़ोशी इसमें चालू रण के लिए वाई दूत नामक तीसे निगम की स्थापना किए गई इस जिसका बाद में भारती विमान निगम में विलाय हो गया 24 अगस 2007 को सारज़निक कंपनी सारज़निक छेत्र की विमानन कंपनी Air India का भारती विमान निगम का में विलाय हो गया यह दोनों कंपणिया अब नैस्नल एविएशन आफ कंपणी ऑफ इंडिया लििमितेड नेस्नल एविएशन मिल्ट के नाम से कारणत हैं कंपण ब्राणण नाम एर निया है ठीक है ब्राणण सबसे बड़ी कमपणी में सामिल है वर्तमान में 2020 में इसके साथ 43 सेलिकाप्टरों का बेड़ा है इसके पास 43 सेलिकाप्टर है 43 परमहंस हर वर्स मई जून सितंबर अक्टूबर में यात्रा के दोरन फादा से केदार नारत तक हिलिकाप्टर से वाउपलब्द कराती है इंद्रा गांधी राश्टी उडान अकादमी के सापना दे गए भारती विवान प्राधिकरण का गठन एक अपरल 1995 को किया गया प्राधिकरण देश में अंतराश्टी हवाई अड्डो घरेलू हवाई अड्डो नागरिक विमान टेर्मिलों का प्रबंदन करता है चलिया कुछ अंतराश्टी हवाई अड्डे और उनकी स्थिति था और बता हैं तो दो पढ़ाई होगा उंद्रगान्दी अंतराष्टी हवायद्डा नेधिल्लीusz शुद्षिब इंपर वाइद्डा नेता जिस्वास्चन बोस अंतराष्टी हवायद्डा कहां एक पुलकत्ता में अन्ना अंतराश्टी हवाई-ड़्टा चन्नई में। बाबा सहाब अंबेतकर अंतराश्टी हवाई-ड़्टा नाकपूर में। उपंद्रा room gaur a 1943 certified ज़आति आ हांधब्हाई नीदिली में। चत्वरति्थी शिवाजी कहा चम्बंधी थे, महराष्ट्रा मुंबाई से, सुभाष च्ण बोश कहा सम्बंधे थे, पुलकत्ता से, अन्ना अंतर रास्टी होई एड़ा कहा से, चन्नहीं सहुध में, बाबा साब अंबेटकर अंतर रास्टी होई एड़ा, नाकपूर सर्दार बरलाब्भवाई पटेल अंतराश्टी हो एड़्ड सर्दार बल्लाब्भवाई कहा से गुजराव से समंदित मतल्ळामधाबाद गोपिनात बारडोली अंतरराश्टी अवाई यवड़्द गोहाटे चोधर इचरण सीन अंतराश्टी हवायड़ा लगनों सब जुड़े हुए हैं आप पढ़िये तो उसको कीवर्ड से जोड़िए लिंक जोड़िए अपने आप याद रहेंगी चीज़ें स्रीगुरु रामदास जी अंतराश्टी हवायड़ा अमरित सर्थ त्रिविंदम अंतराश्टी हवायड़ा त्रवंत पुरम कालिकट अंतराश्टी हवायड़ा कोची कुण राजियु गांधी अंतराश्टी हवायड़ा कोची वीर्सावरकर अंतराश्टी हवायड़ा और कोयमबटूर अंतराश्टी हुआ यद्धा कोयमबटूर में तुरा तिर्चुरापली अंतराश्टी हुआ यद्धा वारासी में तीक है अब हम चल परिभन की बात कर लेते हैं जो कि काफी जरूरी है केंद्री अंतर देशी जलमार्ग पाधिकरण की स्थापना 1987 में वह नदियों नहरों और जीलों के द्वारा जोड़ा गया है अपस में इसमें देखे कई सारी हैं तो जो सबसे बड़ा है उसी को बता दिया है इसने हल्दिया से इलहाबार को 22 अक्टूबर 1986 को राश्टी राजमार संख्या 1 कहां से कहां तक के लिए टूटल 6 साथ है अभ अभी महत्यकूर भूम क्या निवाता है देश की मुखी भूमी का 560 किलोमेटर लंबी टट्रेका पर 13 बड़े और 180 मजोले बंदरगा इस्थित है भारत में 111 राष्टी जलमार गया है ठीक है भारत में 111 राष्टी जलमार गया है इस वह सबसे बड़ा है और सबसे चोटा जो हो उसको याद करीए सबसे चोटा कौन सा है सबसे चोटा है एनच और ड़लू 6 नस्नल वाटर वेज शिक्स लखीमपूर से खागा तक 121 किलमेटर और यह भी प्रस्तावीत है ठीक है तो एनड़लू 6 सबसे चोटा एनड़लू साधिया से धुबरी साधिया से धुबरी एनड़लू 3 कुलम से पुरम एनड़लू 4 काकी नाड़ा से मरक कानम और एनड़लू 5 वाटर वेज 5 तलचर से धमरा नस्नल वाटर वेज 6 लखीमपूर से भंगा और इसकी लंबाई 121 किलमेटर है चली आगे देखते हैं देश का स कोटे बंदरगां का बंदरगा समिदान की समवर्ती सूची में सामिल है जिसका प्रबंदर राजसरकार करती है देश का सरुसेष्ट प्राकृतिक बंदरगा नहां रखिए प्राकृतिक बंदरगा देश का सबसे बड़ा मुंबई और देश का सरुसेष्ट प्राकृतिक बंदरगा विसाखा पत्तनम यह भारत का सबसे गहरा बंदरगा है इसमें दो फैक्ट दोनों इंपोर्टन है देश का सरुसिष्ट प्राक्रतिक बंदरगा विसाखा पत्तनम और देश का सबसे गहरा बंदरगा विसाखा पतरम, इसे डालफिन नोज चट्डाण के पीछे है, यह डालफिन नोज चट्डान के पीछे है, गुज़रात इस्तित कांगणा एक ज्वारी बंदरगा है, जरूर याद रखेगा यह तीनो चाहर फैक्ट बहुत इंपोर्टन न, गुज़रात इ कुलकत्ता प्रस्चिम बंगाल में हुबली नदीपे मुंबई महरास्चा अरब सागर में चन्नाई तमिलनाड बंगाल की खाड़ी में कोची केरल अरब सागर में विसाखापत्रम आंदरप्रदेश बंगाल की खाड़ी में पारादीप ओडीशा बंगाल की खाड़ी में कांगा गुजराथ अरबसागर में नियूमंगलू कर्नाठका अरबसागर में नहावा सुवा महाराश्च अरबसागर नया से फिर mandate इसने नेहरो यह जयल नहरोत हैं तिकर्पर तंग्ध रें JOHN Tarright corros奇 देन दयाल और कामराज हो गया तो अधी कोरिन का वियोग चंदंबर नार हो गया कुलकblesता नदी प्रकार का बंदर गाली और गिए प्राक्रतीtal अभित 북한 बंदर गाली विब्रगेद प्राकृति मोफजेक्ट से चन्या हैं का उसाइल जण कटिम बंदर करें के भारत का सब इसे कहां हुआ होना है तो किसके किसके चन्नाई और तुति कोरिन के बीच कोचिन सिप्याइड लिम्टेट के साप्राइड 172 में हुई थी इसका मुख्याल कोचिन केरल में है यह देश का जहाज निर्मार और मरम्मत का सबसे बड़ी छमतावाला सिप्याड है दाहेज दाहेज गुजरात देश का प्रथम बंदरगा है जो रसाइनों के निप्टान है तो इस्थापित किया गया है इसलिए इसको हम रसाइन बंदरगा के नाम से भी जानते हैं ठीक है और तालीस मेट हो चलिए फिर आज के लिए इतना ही रखते हैं और अगली वीडियो में भारत की जिनकरना के साथ फिर से मुलागात होगी तब तक के लिए बाब बाए और हाँ चैनल को लाइक शेर और कमेट जरू कर दीजेगा इससे कुछ होता नहीं है बस हमें एक मोटि